नमस्कार दोस्तों तो चली आज हम लोग बात करेंगे ऐसे व्यक्ति के बारे में जिसे पूरी दुनिया दा ग्रेट अलेक्जेंडर या फिर शिकंदर महान के नाम से जाती थे आपको याद होना चाहिए इनकी पूरी वाइवगराफी कबर करेंगे हम लोग जिसमें आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा और याद रखिए कई लोगों की हम लोग वाइवगराफी पहले भी कबर कर चुके हैं जैसे चाणक हो गया अन्नाहजारी अभी आपके वो अर्थमान में एक तरह से आप समझेए कि गांदी जी के रास्ते पर चलने वाली ब्यक्ति हैं और हमारे जो पुराने नेता हुआ करते थे उनसे भी बहुत को सीखने को आपको मिलता था तो पूरा आपके पंडित जवाल लाल नहरू से लगा कर प्यधान मंतरी मौधी तक सभी की वाइवगराफी कबर की हुई है और राष्ट पतियों में अगर हम बात करें तो डॉक्टर करते रहेंगे तो यह सभी आपकी क्लास में वाइवगराफी की नाम से जो आपकी खले लिश्ट सूची है उसी में डली हुई है आज हमें बात करने है सिकंदर की बारे में इतियास में बैसे तो आपने देखे हैं बहुत सारे राजा हुए लेकिन एक ही ऐसा राजा हुए जिसके नाम के आँगे, पूरी दुनिया क्या लिखती है, महान लिखती है, महान सिकंदर, वो अलेकजेंडर, जन्हें पूरी दुनिया सिकंदर की नाम से जानती है, याद रखिए, अलेकजेंडर इनका दूसरा नाम है, कई जगे आप देखते हैं, अलेकजेंडर लिखकर आ काम है और बैसे आप लोगों को समाजना चाहिए कि आज अगर जो भी आप काम करें वो कल आने वाला इतिहास है समझ रहें हैं आज से कई पीडी बाद देखिएगा हमारे जो भी बच्चे होंगे वो हमारे बारे में पढ़ रहे होंगे आज जो भी हम लोग कर रहे हैं हो सकता इससे बुरी-बुरी गाली आम लोगों को पड़े आने वाले दिनों में क्योंकि आज हम आवाज नहीं उठा रहे हैं मुझे तो लगता है कि बोलना भी एक तरह से क्रांतिगारी हो गया है यानि कि बोलना सच बोलना भी एक आंदोलन से कम नहीं है इस समर्ण देख रहे हैं आप लोग इस दुनिया में कई महाल लोग आये लेकिन सिकंदर सिर्फ एक ही था सिकंदर का नाम सिर्फ इतिहास के पन्नों पर जिंदा है बलकि भारतिय सिनामा में भी सिकंदर की महानता पर कई फिले में और कई तरह की गाने भी लिखे है और तो सिकंदर के नाप पर एक कहावद भी है ए पिक्चरस देख रहे हैं देखे पिक्चरस उनकी किलियर नहीं है बता किसी को क्योंकि आप समझ रहे हैं कप की बात है प्राचीन वारत की चंदगुप्त मौर कोटले की समय की बात है समय रहे हैं तो इतना उस समय ना तो इस तरह के आपके कैमरी हुए करते थे ना ही कोई बस बना दी गई है जित्तकारों कोई द्वारा तो सीक हम लोग आज भी फॉलो करें अगर हम लोग सिकंदर की जनम की बात करें अलेकजेंडर या सिकंदर तो इनका जनम 20 जुलाई 356 इसापूर में हुआ 20 जुलाई 356 इसापूर में 356 समझ रहे इसापूर मतलब BC इसा के 356 वर्स पूर हुआ इसा के जनम की पूर जो 356 है उसे 356 इसापूर हुआ यानि की BC में ठीक है और इनका जनम कहा हुआ था पेला में जो प्राची नेपोलियन की राजधानी थी अलेक्चेंडर फिलिप दुतिये का पुत्त था इनकी बाप का क्या नाम था फिलिप दुतिये जो मैक्टोनिया और ओलम्पिया की राजा थे इसके पड़ोसी राज एपी रोस की राजकुमारी उलम्पिया उनकी मा थे एलेक्जेंडर की नाना राजा नियो नियोटोलेमस थे तो आपको याद रखना है इनका जनम कब गवा? 356 इसापूर में और इनके पिता का नाम क्या था? फिलिप दुतिये और माता का नाम माता का नाम था उलम्पिया और इनके युनाना थे उनका नाम था राजा नियोटोलेमस तीक है? अलेक्जेंडर की एक बहन भी थी इन दोनों में की परिविष फेला के साही परिवार में हुई थी उन्होंने अपने पिता को जन्दतर समाई सेन अभियानों या फिर विवाहे उत्तर संबंदों में वेस्त ही देखा लेकिन उनकी मा ने अलेक्जेंडर और उनकी बहन की परवरिष में बहुत ध्यान दिया और एक बात हमेसा याद रखिए मुझे लगता है कि बेटों पर जितने भी बेटे होते उन बाप का साया यानि कि बाप जो भी कर रहा हो उसका फरक तो पड़ता है क्योंकि आपने देखा है इनकी पिता जी भी हर समय ये उद्धों में बीदे रहते थे संगयस मतलब एक तरह से चलता रहा उनका अलेक्जेंडर की सिक्षा की बात करेंगा हम लो तो अलेक्जेंडर अपनी प्यारंबिक सिक्षा अपने रिष्तेदार दी इस्टर्ण लियो नेडास ओप एपिरूस से ली जिसे फिलेप ने अलेक्जेंडर को गड़ित गोड़सवारी धनो विद्या सिकाने के लिए निक्तिक किया था लेकिन वो अलेक्जेंडर की ओग और विद्रोही सोभाव को नहीं समाल सके इसके बाद अलेक्जेंडर की सिक्षक लाई से मिक्स थे जिन्होंने अलेक्जेंडर की विद्रोही सोभाव पर नेंतर किया उसे युद्ध की सिक्षा दीक से दी आप समझेगे कि उस समय इस तरह आज समझ रहे हैं विग्यान आपको पढ़ाया जा रहा है उस समय योद्धी की सिक्षा दी जाती थी क्योंकि आपको आगे जाके करना क्या है योद्धी तो लड़ना है तो उसी की सिक्षा दी जाएगी अगर किसी को पंद्राई करनी है, किसी को मंदिर में पुजा करनी है, तो उसी उसकी सिक्षा दी जाती थी जब ओए 13 वर्ष कही हुए, तब फिलिप ने सिकंदर के लिए एक निजी सिक्षक, एरिश्टोटल की निवक्ति की अरिश्टोटल को भारत में अरस्टू कहा जाता है, यह आपने सबसे जान दर सुना हुए, कि सिकंदर की गुरू का क्या नाम था, अरस्टू, इनका नाम अधिकाता है, अंगले तीन बरसों तक अरस्टू ने सिकंदर को साहित की सिक्षा दी और वाकपटुता भी दिखाई, इसके अलाबा अरस्टू ने सिकंदर का रुजान बिग्यान दरसन, सास्ट और मेडीकल के छेत में भी जगाया, यह सबी विधाये ही कलांतर में सिकंदर के जीवन का महत्पूर्ण हिस्सा भी बन गई, यानि कि यह चाड़क से कम नहीं है, इनके पास भी सिक्षा, आप दे अब बात करते हैं अलेकजेंडर और उनका योद्ध कौसल, अलेकजेंडर ने अपने पिता द्वारा मैकडोनिया को एक सामान राच सिमहान सेन सक्ती में बदलते देखा था, अपने पिता की बालकंस में जीत पर जीत दरच करते हुए देखते हुए सिकंदर बढ़ा हुआ आप सोचे कि जिसके आप ही सोचे कहीं ही आपको देखेगा कि योद्ध में कोई लड़का बढ़ा हो रहा है तो बोल लगबल आप समझ रहेंगी एक योद्धा ही बन जाएगा लगबल क्योंकि आपकी फर्वरस के आसपात जो चल रहा होगा उसी में आप धल जाते हैं एक नहीं पा रहा था इसके बारे में पिलोटार्ट ने लिखा है कि फिलिप और उनके दोस्त पहले चिंतावरी खमोसी से पाईडाम की पितिक्चा कर रहे थे और ये मार रहे थे कि फिलिप के पुत्त का करियर और जीवन अब खतम होने बाला है लेकिन अंत में उन्होंने लो से उतरे और उन्हें अपने बेटे को गले या किस करते हुए कहा कि मेरे पुत्त तुमको खुदी की तरफ और इस महान समराज की तरफ देखना चाहिए एक मैकडोनिया का राज तुम्हारे सामने बहुत चोटा है तुम में असीम पितिभाय है अलगजंडर ने अपने भी बसाएगे गोडे के नाम पर अब बात करते हैं हम लोग 340 इसापूर में यानि कि 340 बीसी की बात की जा रहे है तिन सो चालीस बीसी में जब फिलिप ने अपनी विसाल मैकडोनियाई आर्मी को इकतित करके थ्रेस में गोस्पेट शुरू की तब उसने अपने 16 वर्स की पुत्य सिकंदर को मैकडोनिया राज पर अपनी जगे सासन करने के लिए छोड़ दिया था इससे यह पता चलता है कि इतनी कम में ही सिकंदर को कितना जिम्मेदार माना जाने लगा है और आज की आप जिम्मेदारी की कहिए तो 35 से 33 साल तक 30 साल तक कम से कम आज तक बचकान रहता है कोई मतलब हैसले लेने की हिम्मत नहीं होती है अधिकता लोगों में या तो परिवार की मतलब एक बच्चों की तरह हरकरत करते रहेंगे समझ रहे हैं और उस समय देखिए 16 साल कोई 12 साल कोई 10 साल में मतलब अपने कर्तब दिखा देता था अपनी पीतिभा को कि उत्तरपूर्व सीमा पर बिद्रो कर दिया जिससे देश के लिए खतरा वड़ गया सेकंदर ने आर्मी कट्टी की और इसका इस्तेमाल बिद्रोहियों के सामने सुरू किया और तेजी से कारवाही करते हुए मेडी जंजाती को हरा दिया इनके किले पर कप्जा कर लिया और इसका नाम उसने खुद की नाम पर एलेकजेंडो पॉलिस रखा आप समझ रहें एक बात और याद रखिए कि वही व्यक्ति इतिहास में याद रखा जाता है जो अंतिम समय तक अपना काम करते रहे अपने इमानारी से आप सेकंदर को ही ले लेजे लाश्ट तक लड़ दो वर्स यानि दो वर्स बाद यानि कि आपका 338 सीशा पूर्म में फिलिप ने मैकडोनियाई आर्मी की ग्रीस में गुसबेट करने पर अपने बेटे को आर्मी में सीनिया जनरल की पोश्ट दे दी शेरोनिया की योद में ग्रीक की हार हुई और सिकंदर ने अपनी और चीशता है जो दे आधा आध था यानिकिंद्यंकी सेकंदर की इसमें सबसे जांदा यह उदान था उनिके उदान के कारण यह जीट मिली थी अगर हम लोग परिवार के ने इसकंदर की परिवार का विखरना और फिलिप दुतिय की हत्या की बात करें तो चेरो नया में ग्रेप की हार के बास साही परिवार विखरना लगा फिलिप ने किले ओप्टेरां से साधी कल दी और साधी के समारों में किले ओप्टेरा के अंकल ने फिलिप के न्याय संगत उत्रादिकारी होने पर सवाल लगा दिया सिकंदर ने अपना कप उस बैक्ती के चहरे पर फिख दिया और उसे बाश्टर्ड चायल कहने के लिए अपना क्रोध ब्यक्त किया फिलिप खड़ा हुआ उसने सिकंदर पर अपनी तलवार तानी जो कि उसके अर्थ चेतर अवस्ता में होने के कारण चहरे पर ही गिर गई सिकंदर जब तब क्रोध में चलाया कि देखो यहाँ वो आदमी खड़ा है जो ईरो से एसिया तक जीतने की तेयारी करा है लेकिन उस समय अपना संतुलन खोए बिना एक टेवल तकपार नहीं कर सकता इसके बाद उसकी मा को साथ लिया और एपिरेस की तरफ चला गया हालाकि उसे लोटने की अनुमती थी लेकिन इसके बाद काफी समय तक सिकंदर मैकडोनियाई कोट से बिलगी रहा यहाँ सीधा सा कहने का मतलब है कि आप सोचिए कि कभी कभी आपने देखा है कि किसी की बिजजिती की जाती है और किसी को मतलब उचा या नीचा दिखाने के लिए आप कोई भी कदम उठाते हैं कभी उस कदम को बहुत सच में माल लेता है और आगे बढ़ जाते है तो इनके साथ भी सिकंदर के साथ भी यही देखा गया है और इन्हें बापसी आने की अपने राज में आने की चूट थी लेकिन उन्हें ने देखा कि देखे पीछे नहीं मुड के देखा वो यही सिकंदर की खासियत रही है हमेशा कि उन्हें ने कभी भी अपना पीछे मुड के कभी नहीं देखा एक जीत पर जीत जीत पर जीत करते आगे बढ़ते गए अगर हम लोग अलेकजेंडर का सत्ता अधी गहन की बात करें तो 336 BC यारी कि 336 इसापुर में अलेकजेंडर की बहन ने मोलोसियन की राजा से साधी की इसी द्वरान होने वाली महोसों में पोसा नियास ने राजा फिलिप दुदिये की हत्या कर दी और अपने पिता की मित्यू की समय अलेकजेंडर 19 भर्स का था यारी कि कहने का मतलब जब सिकंदर की पिता की हत्या हुई उस समय सिकंदर आपका 19 साल का था कितना? 19 साल का था उसने सत्ता हासिल करने का जोस और जुरूर चरम पत था उसने मैकडोनियाई आर्मी के सस्यागार के साथ जनरल और पोच को इकतित किया जिन में वो सैना भी साबल थी जो केरोनिया से लड़ी थी सेना ने अलेकजेंडर को सामंती राजा गोसित किया और उसकी राजबंस के अन्यवारिसों की अत्या करने में मदद भी की ओलम्पिया ने भी अपने पुत्रे की इसमें मदद की और उसने फिलिप किले ओप्टेरा की पुत्री को मार दिया और के लिए ओक्टेरा को आधमत्या करने के लिए मज़ूर कर दिया यानि कि से उद्ध में सिकंदर की भाने भी सिकंदर का साथ दिया अलेक्जेंडर के मैकडोनिया की सामन्ती राजा होने के कारण उसे कोरिंथियन लीग पन्यंत्र ही नहीं मिला बलकि ग्रीस के दच्छडी जो राज थे उनने फिलिप दुतिय की मित्तुत का यानि की मनने का जसन मनाना भी सुरू कर दिया और उन्होंने बिभाजित और सुतंत अभी व्यक्ति सुरू कर दी एंधेन के पास भी एक खुद का एजेंडर था डेमोक्रेटिट डेमो इस्थेनेस की नित्त्त मैराज की को लीग का चार्ज मिलने की आसा थी उन्होंने जैसे ही सुतंत आंदोलन सुरू किया और अलग्यंडर ने तुरंत अपनी आर्मी को दच्चन में बेढ़ा और उन्हें अपना नेत्त्त मानने के लिए कहा तिरा आंगे बढ़ते हम लोग 336 इसापुर के अंत तक कौनी तियन लीग से सम्मदी सहरों में ग्रीक राच्चों के साथ पुना संदी कर ली जिन में एंतेस ने इसके लिए मना कर दिया और अपने सवल सेना को पार्शियन राज के खिलाब लड़ने को बेढ़ दिया खावर मिली के ग्रीक राच्च के सहर थेविस ने मैकडोनियन फोच को अपने कले से भगा दिया अन्य सहरों के विद्रोग के डर से अलेकजेंडर यानि की सिकंदर ने अपनी सेना के साथ दच्छिड का रूख किया इन सब घटना क्रवों के दोरान इस अलेकजेंडर के जनरल परनियन ने एसिया की तरफ अपना मार्ग बना लिया अलेकजेंडर ओर्स की सेना थेविस में इस तरह से पहुंची कि वहां की सेना को आत्मरक्षा तक का मौका नहीं मिला यानि कि सभलने का भी उन्हें मौका नहीं दिया गया अलेकजनर का मानना था कि थेविश को तभा करने पर अन राज्यों पर भी उसका डर कायम होगा यह वास बैसा ही आल है कि आपने सुनाओगा कि राजा क्या किया करते थे कि एक राजी पर बढ़ा अत्याचार कर दिया करते थे तो दूसरे आसपास के जो भी राजी हुगा करते थे उस राजा से डन्ने लगते थे आपने पदमाबत मूवी देखी है ना उसमें जिस तरह से आपने दिखा है अलाद दीन खिलजी अपना डर बनाया रखता है उसी तरह यह भी थी उसके यास अंदेशा सही साबित हुआ यासा करने पर एंथेस के साथ ग्रीक के अंदेशार भी मैग्डोनियन राज के साथ नौकाहें सुनुक किया और उस बर्स की वसंत में ट्राय में पहुचा और अलेकजेंडर ने ग्रिंसियस नदी के पास पार्सियन राजा डारियस तिती की सेना का सामना किया और ने बुरी तरह से पराजित किया पत्जड के आने पर अलेकजेंडर और उसकी सेना ने आरामी किया आप समझ रहे हैं मतलब कभी भी मुझे नहीं लगता है कि कभी आपको देखने को मिले कि इन्होंने किसी हार का सामना किया जो भी यह उत दिनोंने लगा उनमें सम्में विजय ही हुए आपका 333 इसापुरु की बात की जा रही ठीक है? 333 बीसबी की गरिमी में अलेकजेंडर यानि की सिकंदर की सैना और डारियस की सैना के मद्द एक बार फिर से यह उत दुआ अलाकि अलेकजेंडर की सैना में जादा सैनेक होने की कारण उसकी फिर से एक तरफा जीत हुई और अलेकजेंडर ने डारियस से को पकड़ कर, तड़ी पार करके खोद को पार्सीया का राजा गोशित कर दिया अलेकजेंडर का अंगला अटलक्ष था एजिप्ट क्या, एजिप्ट को जीतना था ग्याजा की गहराबंधी करके अलेकजेंडर ने आसानी से एजिप्ट पर कपचा कर लिया अलेकजेंडर ने गोग मेला की योद में परसिया को रा दिया और परसिया नार्मी की हार के साथी अलेकजेंडर बेबी लौन का राजा बन गया एसिया का राजा और दुनिया के चारों कोनों का राजा बन गया कौन अलेकजेंडर का अलेकजेंडर का अंगला जो लक्ष था वो था इस्टर्ण इरान था जहां उसने मैकडोनियन कालोनी बनाई और अरीमा जेस में 327 किलों पर अपना कमचा जमाया फ्रेंस और जी आर्टेस को पकड़ने के बाद उसकी उसने फ्रेंस की बेटी रोख जाना से विवावी कर लिया अब चलता है भारत की ओर तो 328 इसापूर में यानि की 328 बीसी में अलेक्जंडर ने भारत में पोरस की सेना को हराया लेकिन वो पोरस के प्राक्रम के से बहुत प्रभावित हुआ उससे बापिस राजा बना दिया आपने सुना होगा की पोरस से जब उसने पूचा की आपके साथ हारने की बात की आपके साथ क्या करना चाहिए तो पोरस का कहना था की जो अन राजाओं के साथ एक राजा करता है उससी के साथ वही विवार करना चाहिए उसके साथ लेकिन उसकी बहादुरी से खुसो कर उसे बापिस राजा बना दिया उस चेत का अलेकजंडर ने सिंदू के पूर्व की तरह बढ़ने की कौसिस की लेकिन उसकी सेना ने आगे बढ़ने से मना कर दिया बापिस लोटने को कहा 325 बीसी में अलेकजंडर ठीक होने के बाद बाद अपनी सेना के साथ उत्तर की तरब पार्सियन खाड़ी के सारे करोग किया उस समय बहुत से लोग बीमार बढ़ गए कुछ चोटिल भी हो गए तो कुछ की मित्तिव भी हो गई अपने नेतत्त और प्रभाव को बनाया रखने के लिए उसने पार्सिया के प्रभुद जनों को मैगडोनिया डोनिया के प्रभुद जनों से मिलाने का सोचा जिससे एक सासक बर्ग बनाया जा सके इसी किरम में उसने सुसा में उसके उसने मैकडोनिया के बहुत से लोगों कुपाड़ सिया कि राजकुमारियों से साधी करवाई याद रखिए आगे बढ़ने का कई बार कहते हैं कि इसके सेनकों ने आगे बढ़ने से इसलिए मना कर दिया था क्योंकि ये बहुत टाइम से योध लड़ रहे थे तो ठप चुके थे और एक बात और इसमें जोड़ी जाती है कि परिवारों से बिछड़ना भी इनका एक तरह से आंगे ना बढ़ने का कारण था क्योंकि बहुत टाइम से ये लोग परिवार से अपने नहीं मिले थे तो इनों ने इसलिए आंगे बढ़ने से मना कर दिया अलेकचेंडर ने जब दसजार की संक्या परिशियन सेने के अपनी सेना में निवत कर लिये तो उसने बहुत से मैगडूनिया ही सेनिकों को निकाल दिया इस कारण सेना का बहुत बड़ा हिस्सा उससे खपा हो गया और उन्होंने पार्षियन संस्किती को अपनाने से ही भी मना कर दिया अलिकजेंडर ने जब तब 13 पार्षियन सेना नायकों कुमरभाकर मैकडोनिय सेनिकों का ग्रोज सांथ किया इस तरहे सुसाल में परिसिया और मैकडोनिय के मद संबन्नों को मदरू बनाने के लिए किया जाने वाला आयुजन सफल नहीं हो सका अब ये तो परिडाम तभी आप समझ सकते थे कि जब समझीए कि ये आगे बढ़ता सेनिक तो हो सकता था कि भारत पर भी पूरी तरह से कपजा कर लेता अब बात करते हैं अंतिम यात्तरा यानिकी इनकी मौनने की कार्थे जो रोम पर विजय परापत करने की बाद अलेकजनर की मित्यु मलेरिया रोख के कारण पेवीलोन में हो गई यानि कि इनकी मित्यू कोई योद लड़ते हुए नहीं हुए मलीरिया रोख की कारण हो गई अगर ये कुछ दिन और जिंदा रहते तो आगे की कहानी और दिल्चस हो सकती थी अलेक्जेंडर की मित्यू होती है 13 जून 323 बिसी में यानि की 323 बिसी में इनकी मित्यू हो जाती है तो आमात 32 वर्ड की थे कितने 32 वर्ड की थे फिर भी देखिये कितना काम कितनी बीता से लड़ते रहे उनकी मित्यू के कुछ महिनों बाद ही उनकी पतनी रोखजाना में ने एक बेटे को जनब दिया और उसकी वित्तियों के बाद उसका सवराज बिखर गया और इसमें सामिल देश आपस में सक्ती के लिए लड़ने लगे ग्रीक और पूल की मद्ध हुए साल्सकितिक समनवे का एलेकजेंडर की सामान समराज पर बिपरीत प्रवापड़ा याद रखिए आपके हाँ चन्दगुत मौर का जो राजजवी से हुआ उसके द्वारा सभी राज्चों को जीता गया इसी समय की बात है क्योंकि आपने देखा है कि सिकंदर के आकमड की समय उसने भाप लिया था कि हमारे देश में भारत में एकता नहीं है कहा जाता है सिकंदर की अंतिम एक्छा क्या थी वही सिकंदर की मौत के बाद जब से उसके पार से सरी को ले जाया जा रहा था तो उसने उसके दोनों हाथों को कफन नहीं उड़ाया गया था अथा उसके दोनों हाथ लटक रहे थे क्योंकि सिकंदर चायता था कि उसके दोनों हाथ अर्थी के बाहर रहे ताकि सारी दुनिया देख ले कि उसके भी साथ हाथ खाली यह गाना भी आप लोग ने सौंग भी सुनते रहते हैं कि सिकंदर हाल क्या लेकर आया था हाथ खाली जाया इस तरह की गाना नहीं है बहुत सा खाली हाध भी गया, कुछ नई ले गया। अर्था जिसने दुनिया जीत ली और जिसने अपनी मुठी बार में सब कुछ भन लिया और जाते वक्त उसके भी हाथ खाली रहे। वरहाल ये तो नियम का विधान है कि जैसे इंसान खाली हाथ आता है बैसे ही वो खाली हाथ उसे जाना भी है, फिर चाहे हुआ कितना भी महान क्यों ना हो, फिलहाल किसी से भी हर नहीं मानने वाले समराट सिकरंदर ने हर कभीले पर फथर किया, जिसे हुआ चायता था, जाहरे की दुनिये चायता था और तब तक पूरी बहादुरी से लड़ा, जब तक कि उसने अपनी याद रखिए, आप जो सुनी छेतवे, यह नहीं है कि आप योद लड़ रहे हैं, आप किसी एक्जाम की तैयारी भी कर रहे हैं, तब भी आप इतने ही सक्ती से अंतिम तक परियास करते रहे हैं, हाल जीत यह अलग बात हो जाती है, परियास ना करना, अपनी पूरी सक्ती स आगे बढ़ते हैं, और ऐसे नामाव में सबसे उच्छा नाम महान सिकंदर, बिजेता, बिस बिजेता सिकंदर का है, जो की हमेशा याद रखा जाएगा, इतियास जब तक भी रहेगा, जब तक रहेगा, नाम हमेशा याद रखा जाएगा, तो यह कहारी थी आपके सिकंद कि आगे हम लोग बात करेंगे अब चंद गुप्त मौरी की बारे बें ठीक है